Hello everyone, once again I welcome you all on my channel EDU MUST. So आज मैं आपको बताऊंगी कि जो ugc net का एग्ज़ाम होता है, सो, उसमें कंफ्यूजन रहती है कि कट ऑफ कैसे रहेगा हमारा और किस तरह से हमारे नंबर काउंट होंगे। सो, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना चाहूँगी कि is there reservation for a women? So there is no reservation, it is totally based on rank, कि आप वो रैंक के हिसाब से अपने बच्चों को कैटेगराइज uh, करते हैं और उसी के हिसाब से बच्चों को certificate दिए जाते हैं। ओके, सो इसके बारे में इधर रिजर्वेशन का वुमेंस का जो 33% कोटा जो पंजाब में चलता है या रिजर्वेशन का कोई वुमेंस का सिस्टम नहीं है। ओके, सो इसमें कैसे हमारे कट ऑफ कैसे जाती है और किस तरह से हमारे नंबर काउंट होते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। कैटेगरी के हिसाब से हमारे जो मार्क्स होते हैं वो इस तरह से रहते हैं कि जनरल के लिए अन और अनरिजर्व्ड के लिए और ईडब्ल्यूएस जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है और ओबीसी क्रीमी लेयर के लिए यहाँ पर 40% का क्राइटेरिया रहता है। आपको 40% को अगर हम निकालते हैं तो इसका मतलब 120 मार्क्स हमें पेपर वन और पेपर टू बोथ को आ, मिला के आ, हमको चाहिए होते हैं 120 marks. And OBC, NCL, SC, ST और पीडब्ल्यूडी और थर्ड जेंडर के लिए हमें 35% टोटल मार्क्स जो हैं पेपर वन और पेपर टू को मिलाकर हमें चाहिए होते हैं, यानी कि 105 मार्क्स जो हैं हमें टोटल इन टोटल चाहिए। और लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने 40% मार्क गेन कर लिए तो आपको इसका certificate मिलेगा ही मिलेगा। इसमें ये इस तरह से डिवीज़न करते हैं कि जब ये 40% निकालते हैं तो इसमें 6% जो है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है ugc net के जो बच्चों को certificate मिलता है वो किस अकॉर्डिंगली मिलता है। 40% मार्क्स आपने ले लिए या आपने 35% जो मिनिमम क्राइटेरिया है ugc का, अगर उसको क्लियर भी कर लिया तो भी कई बच्चों को certificate नहीं मिलता है। उसका कारण ये है कि 6% ऑफ कैंडिडेट जो हैं जो अपीयर होते हैं उसका 6% ही ugc जो है वो देखते हैं उनको। जैसे कि जितने भी कैंडिडेट अपीयर होते हैं उसमें से 6% जो निकाल के जो बचता है ना उसी को सिर्फ दिया जाता है नेट का। फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए आप फॉर एग्जांपल फोर्टी थाउजेंड बच्चा बच्चा अपीयर हुआ तो उसका सिक्स परसेंट वो निकालेंगे और उस सिक्स परसेंट के अंदर जितने बच्चे आएंगे उन्हीं को certificate दिया जाएगा और बाकी जो बच्चे बच जाएंगे उनको disqualify कर दिया जाएगा। सो, इस तरह से ये पूरा प्रोसीजर चलता है कि कैसे आप ugc में अपीयर हो, certificate आपको मिलेगा और क्या cut off जाता है वो इस अकॉर्डिंग जाता है। और cut off इस तरह से जाता है कि जो बच्चा सपोज़ करिए जो जिसकी रैंक जो है वो सेकंड आई है, जो बच्चा सेकंड पोजीशन पे आया है, तो उसको वो वो नीचे से अगर वो उसको हम काउंट करेंगे तो वो 97 परसेंटाइल उसको गिना जाएगा। तो ये तो है परसेंटाइल का चक्कर। और सो आप इसको क्लियर करके आप किसी भी कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसका यही फ़ायदा है। और जो भी बच्चे फ़ीस, जो भी बच्चे इसको एग्ज़ाम को देना चाहते हैं वो ज़रूर इसको करें। एमए जो अपीयर है स्टूडेंट सभी जिनकी सेकेंड ईयर में है वो बच्चे भी इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं और जब उनका रिज़ल्ट आ जाएगा तो ऑफ कोर्स वो अप्लाई कर पाएंगे असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब के लिए। And so this is all for this video. Thank you everyone.